हेलो फ्रेंड्स, आज की शुरुआत मैं एक स्कीमेटिक डायग्राम से करता हूँ। डायग्राम नहीं, आप इसे हार्डवेयर सॉल्यूशन बोल सकते हैं। हार्डवेयर सॉल्यूशन का यूज़ इसलिए किया जाता है ताकि हम काम को जल्दी कर सकें, लेकिन उसके लिए आपको जानना ज़रूरी है। तो मेरे पास एक वाई सेवेंटी वन का एक फॉल्ट है, इसके अंदर लाइट और ग्राफिक्स का प्रॉब्लम है। Voltage V S N V S P मतलब प्लस फाइव माइनस फाइव और आपकी जो बूस्ट वोल्टेज है दोनों बन रही है, तीनों बन रही है, लेकिन फिर भी लाइट और ग्राफिक्स दोनों नहीं। तो हम डायग्राम में देख लेते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हमारी जो किन किन पिनों पे जो हमारी सप्लाई है और किन किन पिनों पे ये सप्लाई गई हुई है उसको हम चेक करेंगे और डायग्नोस करेंगे कैसे फॉल्ट हमारा इसमें है, जो कि V S N V S P voltage बनता है फिर भी ग्राफिक और लाइट हमारे फ़ोन में नहीं आता है। मैंने जब चेक किया तो मैं चेक करने से पहले आपको थोड़ा सा डायग्राम जो कि बोर्नियो में हार्डवेयर सॉल्यूशन है उसकी मदद से आप आराम से कर सकते हैं, लेकिन आपको स्कीमेटिक की जो नॉलेज है वो अच्छे से होनी चाहिए। मेरे जो मेन कहने का जो मतलब है कि काम नकल के लिए भी अकल की ज़रूरत होती है। तो बोर्नियो का जो हार्डवेयर टूल है वो एक तरह की नकल है, नकल आप बोल सकते हैं। अगर आपको स्कीमेटिक डायग्राम की नॉलेज अगर प्रॉपर नहीं है तो बोर्नियो लेके भी आप कुछ ज़्यादा काम नहीं कर पाइएगा, तो वो नकल करने की तरह हो जाएगा। लेकिन इसके लिए आपको बोर्नियो स्कीमेटिक चलाना सीखना पड़ेगा। बोर्नियो क्या कोई भी स्कीमेटिक डायग्राम आपको सीखना पड़ेगा। ये देखिए यहाँ पर वन पॉइंट एट है और यहाँ पे वी एस एन है और वी एस पी है। ओके, आप देख सकते हैं ये तीन लाइन हमारी सबसे पहले इंपॉर्टेंट है। ये हमारी जो पहली जो वी एस एन है, दूसरी वी एस पी है और तीसरी हमारी voltage regulator L D O one point six की जो लाइन है, जो कि हमारी चार छः और आपकी आठ नंबर तीन पिनों पे सप्लाई है। तो सबसे पहले हम इसको चेक करेंगे। ओके, और हम V S N V S P को भी थोड़ा देख लेंगे कि हमारे ये जो V S N V S P है वो ठीक है कि नहीं। और हमारे यहाँ पे एक बार हम देख लेते हैं इसकी जो एल सी डी लाइट है उसकी रिक्वायरमेंट भी हम थोड़ी चेक करेंगे। तो आए ऐसे एल सी डी लाइट के ऊपर। देखिए मैं यहाँ हार्डवेयर सॉल्यूशन में आपको इसलिए दिखा रहा हूँ ताकि टाइम बच सके, थोड़ा सा वीडियो ज़्यादा बड़ा ना हो, नहीं तो समझाने में काफ़ी टाइम लग जाएगा। तो समझदार को इशारा काफ़ी है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे, तो ये जो लाइन आ रही है हमारी P M I eight nine five two, जो कि हमारी प्राइमरी पावर बोल सकते हैं, चार्जिंग बोल सकते हैं, ग्राफिक और लाइट तीनों जो चारों सेक्शन वो पी एम आई के अंदर होता है। तो इसमें भी दिया गया है P M I eight nine five two. तो वहाँ से देखिए V S N V S P मैंने आपको दिखाया। थोड़ा सा मैं वीडियो जो रिकॉर्डिंग मैंने किया उसको पॉज कर देता हूँ, स्टॉप कर देता हूँ। ठीक है, अब आ जाते हैं मेन हम मोबाइल के ऊपर। तो फ्रेंड्स हम देख सकते हैं कि यहाँ पे ए, मेरे पास जो मोबाइल है वाई सेवेंटी वन, जिसका मैंने आपको थोड़ा सा डायग्राम, थोड़ा सा डायग्राम नहीं बोलते उसको, हार्डवेयर सॉल्यूशन बोलते हैं। तो वहाँ पे मैंने आपको उसके थ्रू मैंने आपको थोड़ा कुछ दिखाने की कोशिश की कि हम लोग ट्रेसिंग करने में आसानी हो सके।
तो शायद लगता है मोबाइल थोड़ा मैं कैमरा थोड़ा सेटिंग कर लेता हूँ ताकि आपको बता सकूँ फुली। तो फ्रेंड्स अब कैमरा सेटिंग हो चुका है। तो मोबाइल के अंदर जो मेरी प्रॉब्लम है वो लाइट और ग्राफिक्स से रिलेटेड प्रॉब्लम है। किसी ने इसमें काम भी ऑलरेडी किया है लेकिन कुछ खास नहीं कर पाया। तो आपके पास अगर नॉलेज प्रॉपर होती है तो आप काम को अच्छे तरीके से कर पाते हैं, डायग्नोस कर पाते हैं। तो इसमें प्रॉब्लम है जो मैंने देखी इसमें कि आईसी के पास जो मैंने V S N V S P की सप्लाई सबसे पहले मैंने चेक की, उसके बाद मैं आगे बढ़ा। तो मेरा जो मेन कैमरा उसको भी थोड़ा ऑन कर देता हूँ ताकि आपको जूम करके थोड़ा सा दिखा सकूँ। तो देखिए ये है मेरा मोबाइल जो कि Y71 Vivo का फ़ोन। कल तक मैंने ऑन करके देखा था, ऑन हो रहा था फर्स्ट क्लास, लेकिन शायद अभी शायद इसमें चार्ज है कि नहीं पता नहीं। ऑन करके देखता हूँ एक बार। तो ये ऑन हो गया फ़ोन। वाइब्रेट देखता हूँ, वाइब्रेट वाइब्रेट हुआ है नहीं, अभी तक नहीं हुआ। तो ये देखिए फ़ोन वाइब्रेट हो गया, लेकिन डिस्प्ले पे कोई GRAPHIC या लाइट कुछ भी नहीं है। तो हम देख ही सकते हैं इसमें कि किसी भी तरह की लाइट और GRAPHIC इसमें थोड़ी सी भी नहीं आ रही है। अब हम थोड़ी सी चार्जिंग लगा के चार्जिंग लगा लेते हैं कि बैटरी डाउन हो सकती है, तो हम चार्जिंग को थोड़ा सा लगा लेंगे ताकि हमारी फ़ोन चेक करते समय, ट्रेसिंग के समय फ़ोन ऑफ ना हो जाए। सबसे पहले आपको ये भी ध्यान रखना है कि आप ऑन कर रहे हैं, हॉट टेस्टिंग कर रहे हैं। हॉट टेस्टिंग मतलब सप्लाई अगर चालू करने समय चेक कर रहे हैं उसे हम हॉट टेस्टिंग कहते हैं। और उस कंडीशन में अगर फ़ोन चार्ज कम है और बंद हो जाता है तो फिर आपकी जो चेकिंग है उसमें थोड़ी प्रॉब्लम आ सकती है। तो आप देखिए यहाँ पे मैं पहले इसकी देख लेता हूँ, पहले इसकी वोल्टेज जो कि है इनपुट आउटपुट की जो वोल्टेज है, वीपीएच पावर थोड़ी चेक कर लेता हूँ मैं। देखिए टॉपिक दूसरा, लेकिन हम लोग चेक करना ज़रूरी है। तो यहाँ पर देखिए यहाँ पे बनती है इसकी वी एस एन की सप्लाई, यहाँ पे बनती है वी एस पी की सप्लाई, वोल्टेज ने supply negative, voltage supply positive. इसका मतलब ये होता है माइनस फाइव और प्लस फाइव, ये जो सप्लाई है हमारी बहुत इंपॉर्टेंट सप्लाई है। और उससे पहले भी सप्लाई आती है वो बताऊंगा आपको मैं। देखिए यहाँ पे मैं एक्चुअली यहाँ पे नहीं बन रही है, तो कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि यहाँ इसकी जो वोल्टेज की इनपुट है वो शायद नहीं है और फ़ोन हमारा ऑफ कंडीशन में है। तो यहाँ पहले इसकी इनपुट देखिए वीपीएच भी नहीं बन रहा है, तो लगभग लगभग मुझे लगता है कि यहाँ पे जो इसकी जो सप्लाई में दिक्कत है, चार्जिंग का जो कनेक्शन है वो ठीक नहीं है और इसमें बैटरी भी डाउन है। तो एक बार और हम चार्जिंग को लगा कर थोड़ा सा देख लेते हैं कि अगर चार्जिंग का प्रॉब्लम भी इसमें है कि नहीं। क्योंकि फ्रेंड्स फॉल्ट आया था दूसरी जगह से, लेकिन हमें जो चेक करने का जो हमारा तरीका है वो सेम होना चाहिए।
तो यहाँ पे हम देख लेते हैं, पहले इनपुट चेक कर लेते हैं कि यहाँ पे हमारी जो इनपुट, हमारी जो सप्लाई है 144 नंबर की पिन है जो कि हमारी वी बस की सप्लाई। यहाँ पर देखिए, यहाँ पे एक ओ यू पी I C दी है इसके तरफ, लेकिन यहाँ तक दोनों तरफ कोई सप्लाई नहीं है। तो इसका कंक्लूज़न ये निकलता है कि यहाँ पे कहीं ना कहीं ना कहीं इसकी इनपुट में प्रॉब्लम है। इनपुट के मतलब आपकी चार्जिंग पिन ख़राब हो सकती है, फ्लेक्स ख़राब हो सकता है। तो हम जो फ्लेक्स में थोड़ा चेक कर लेते हैं, फ्लेक्स के साइड में थोड़ा चेक कर लेते हैं एक बार, और उसका फाइनल में हम आ जाएंगे कि हमें क्या जल्दी से करना है कि नहीं करना है। देखिए, इतना डिटेल में बताने का मतलब यही कि आप भी स्टेप बाय स्टेप काम को कर सकें, ताकि कोई भी तरह की कोई दिक्कत ना हो जाए। तो यहाँ पे सप्लाई इसकी जो वी बैट, वी बस की जो सप्लाई है कहीं ना कहीं इनपुट नहीं हो रही है, कहीं ना कहीं ब्रेक है, तो इसलिए हमारी वी पी एच नहीं बन रही है और इसलिए हमारा फ़ोन ऑन जो कि बैटरी चार्ज नहीं है वो ऑन नहीं। एक बार वाइब्रेट हुआ था तो मुझे लगा कि फ़ोन ऑन हो गया है और मैंने तुरंत इसको चार्ज पे लगा दिया और चार्ज पे ये हो नहीं रहा है। तो इसका मतलब ये है कि इसका जो वी पी एच पावर नहीं बन रहा है, इसका मतलब बैटरी चार्ज नहीं होगा, और बैटरी चार्ज नहीं होगा तो फ़ोन को हम चेक नहीं कर पाएंगे हॉट टेस्टिंग से। तो थोड़ा सा और देख लेते हैं थोड़ा सा कि हमारा अगर वी बस बन जाता। देखिए यहाँ पे वी बस का जो टीपी है वहाँ तक भी सप्लाई नहीं आ रही। इसका मतलब ये है कि हम चार्जिंग पिन को थोड़ा सा हिला के देख लेते हैं कि कहीं ना कहीं हमारा अगर लूज कनेक्शन होता है। देखिए यहाँ पे zero point one zero zero one zero four इस तरह से आ रही है। इसका मतलब हमारा ये पिन ख़राब हो सकता है या फिर पत्ता ख़राब हो सकता है। तो हम अब लेट नहीं करेंगे, अब हम इसको डीसी पावर सप्लाई से चेक करते हैं ताकि हमारा फॉल्ट जो है ठीक हो सके। देखिए मेरा जो, अ, काम करने का मतलब ये है कि आपको कुछ ना कुछ नॉलेज ज़्यादा मिले ताकि आप काम कर सकें और आपके लिए वैल्यूएबल साबित हो सके। तो जो लोग मेरा वीडियो रेगुलरली देखते हैं उनके लिए तो बहुत अच्छी बात है, जो लोग नहीं देखते उनको भी देखनी चाहिए, क्योंकि, अ, मैं बहुत डीप नॉलेज देने की कोशिश करता हूँ जितना हो सके। और अगर किसी को ऑनलाइन ऑफलाइन में कोई ट्रेनिंग लेनी तो वो भी मुझसे कांटेक्ट कर सकता है। कॉन्टैक्ट नंबर मुझे मेरा आपको मिल जाएगा। देखिए मैं ज़्यादा ऐड नहीं करता हूँ क्योंकि ज़्यादा ऐड करने से लगता है कि हम मतलब कुछ ज़्यादा ये कर रहे हैं। अगर आपको अच्छा लगे तो आप कर सकते हैं, अदरवाइज़ कोई बात नहीं। चलिए हम आ जाते हैं मेन मुद्दे पे। अब मुझे अब ये फॉल्ट को ठीक करना है और आपको बताना है कि कैसे ये फॉल्ट यहाँ पे है इसका। देखिए मेरा डीसी पावर सप्लाई को कनेक्ट कर लिया और हम इसको ऑन करेंगे। अब उसके बाद हम सप्लाई को चेक करेंगे। फ़ोन हमारा वाइब्रेट हो चुका है और हम अब सप्लाई को चेक करेंगे।
तो देख लेते हैं हमारा डिस्प्ले डिस्प्ले पे कुछ आया नहीं है। फ़ोन हमारा डीसी मशीन में पूरा फुली ऑन हो रहा है और यहाँ डिस्प्ले में अभी तक कोई भी सप्लाई या GRAPHIC लाइट नहीं आई है। तो इसका मतलब कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ दिक्कत है। चलिए हम ट्रेसिंग कर लेते हैं इसको। चलिए आ जाते हैं हम यहाँ पे ग्राउंड कर लेते हैं। यहाँ देखिए, यहाँ पे प्लस फाइव की voltage five nine six seven और यहाँ माइनस वी एस एन दोनों की दोनों यहाँ पर लगभग लगभग आ रही है। इसका मतलब ये है कि हमारी जो ग्राफिक्स की जो सप्लाई है वो बन रही है। देखिए ये प्लस फाइव और इधर माइनस फाइव और इधर हमारा जो है देखिए ये हमारा जो कि बूस्ट वोल्टेज भी यहाँ तक बन रही है, बीस वोल्टेज के तकरीबन तकरीबन यहाँ पे वोल्टेज बन रही है, जो कि बूस्ट वोल्टेज है। फ़ोन लगता है स्लिप पुट में चला गया, इसलिए शायद हमारा बूस्ट वोल्टेज धीरे धीरे डाउन हो गया। तो हम दोबारा से फ़ोन को ऑन कर लेंगे और सप्लाई को ट्रेस करेंगे। तो फ्रेंड सप्लाई को ट्रेस करना है इसी तरह से करना है। देखिए V S N V S P बन रहा है, फ़ोन ऑन है, इसका मतलब आपको पता लग सकता है अगर आपको थोड़ी बहुत जानकारी होगी तो, क्योंकि डिस्प्ले में कुछ नहीं आ रहा है इसलिए, या फिर आप बोल सकते हैं फ़ोन ऑफ भी हो सकता है या फिर मैंने ऑफ नहीं किया। तो देखिए माइनस फाइव यहाँ मिला हमें और यहाँ वी एस पी जो सप्लाई है वो भी मिली। यहाँ पे बूस्ट वोल्टेज है, यहाँ बूस्ट वोल्टेज ट्वेंटी वोल्टेज के करीब मिल रही है। मल्टीमीटर में चेक कर रहा हूँ, तो हम इसके ग्राफिक्स को एक बार देखते हैं कि इसमें है कि नहीं फ़ोटो। इसमें किसी भी तरह की कोई भी GRAPHIC लाइट नहीं जल रही है। तो अब हम इसका जो डिस्प्ले कनेक्टर है वहाँ पर ट्रेसिंग करेंगे कि हमारी जो वोल्टेज है वो प्रॉपर ठीक है कि नहीं। तो एक बार हम थोड़ा सा और एक बार देख लें कि फ़ोन हमारा ऑन है कि नहीं। देखिए बीस वोल्टेज है, ट्वेंटी वोल्टेज आ रही है, इसका मतलब फ़ोन हमारा ऑन कंडीशन में है अभी भी। चलिए हम इसकी जो ऑन करके दोबारा से ऑन करेंगे और डिस्प्ले कनेक्टर को थोड़ा रिमूव कर लेंगे और यहाँ पे जो सप्लाई जो आनी चाहिए वो सप्लाई आ रही है कि नहीं आ रही है। देखिए फ्रेंड इसमें V S N, V S P और बूस्ट वोल्टेज तीनों बन रहे हैं। अब क्या करें, अब देखिए अच्छे अच्छे टेक्नीशियन की बुद्धि जो चकरा जाती है कि यहाँ पे हम क्या करें। तो यहाँ पे भी आती है हमारी कूल टेस्टिंग। देखिए आपको दोनों तरफ टेस्टिंग करनी है, कूल टेस्टिंग हॉट टेस्टिंग, दोनों तरफ से आपको टेस्टिंग करनी ही पड़ेगी अगर प्रॉपर आपको काम सीखना है। तो यहाँ पे देख ही सकते हैं, मैं फ़ोन को फिर से लगा के ऑन करता हूँ और हम डिस्प्ले कनेक्टर पे ये तीनों सप्लाई को चेक कर लेंगे। क्योंकि आईसी से हमारी ये सप्लाई जो आउटपुट हो रही है, लेकिन वो भी डिस्प्ले कनेक्टर तक बनती है कि नहीं उसे हम भी हमें चेक करना होता है। तो फ्रेंड्स देख सकते हैं यहाँ पे इसका चार नंबर का पिन है जो कि हमारा माइनस फाइव है और छः नंबर का जो पिन है हमारा प्लस फाइव जो कि जीरो पॉइंट टू कुछ आ रहा है लेकिन नहीं बन रहा है। और यहाँ पे one point eight voltage regulator L D one point eight की सप्लाई आ रही है जो कि यहाँ पे बूस्ट वोल्टेज अट्ठाईस वोल्टेज बन रही है यहाँ फ्रेंड्स देख सकते हैं आप। देखिए दोबारा दिखाता हूँ, यहाँ पे देखिए यहाँ पे जो छः नंबर की पिन पे और छः नंबर की पिन जो कनेक्टेड यहाँ पर है, देखिए आप रजिस्टर देख सकते हैं, जीरो ओम्स का रजिस्टर यहाँ पे लगा हुआ है, इस तरफ भी जीरो पॉइंट थ्री है और उसके ऊपर देखते हैं यहाँ पे लगता है रजिस्टर या तो कट गया या हमारी लाइन कट चुकी है, लेकिन थोड़ा सा नहीं, यहाँ तक देखिए प्लस फाइव वोल्टेज आ रही है, इसका मतलब ये रजिस्टर है ये ओपन हो चुका है और ये लगता है थोड़ा सा वाटर डैमेज भी लग रहा है। तो यहाँ पे देख सकते हैं। तो फ्रेंड जल्द से जल्द हम इसे चेंज करेंगे और फॉल्ट को ठीक करेंगे, टाइम को ज़्यादा नष्ट ना करते हुए। तो देखिए फ्रेंड्स फॉल्ट हमें मिल चुका है। देखिए आईसी हमारी जनरेट करती है, लेकिन ये तीनों सप्लाई में से एक भी सप्लाई अगर हमारे डिस्प्ले कनेक्टर तक नहीं पहुंचती है, ये तीनों सप्लाई, तो डिस्प्ले पे ग्राफिक्स ज़िंदगी में नहीं आएगी। देखिए मेरे पास, मैंने इससे पहले डीप नॉलेज के ऊपर एक वीडियो बनाया था ग्राफिक के ऊपर, तो शायद आपने देखा होगा तो आपको ये फॉल्ट समझने में ज़्यादा दिक्कत नहीं होगी, क्योंकि हमारे जो ग्राफिक बनने के लिए जो रिक्वायरमेंट होती है हमारी, वो हमारी होती है ग्राफिक बनने के लिए जो हमारी रिक्वायरमेंट होती है। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो यहाँ पे, तो मैं जल्दी से जल्द इस रजिस्टर को, क्योंकि जीरो ओम्स का यहाँ पे इसको रिमूव कर दूँगा। यहाँ पे हम लोग जंपर भी लगा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। ये रजिस्टर जीरो ओम्स का होता है, तो जीरो ओम्स की जगह पे हम रजिस्टर लगा सकते हैं, यहाँ पे वो जंपर लगा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होगी आपके लिए। तो इसको हम रिमूव कर देते हैं और थोड़ा साफ करके एक जंपर कर देंगे और फिर हम चेक करेंगे हमारा जो फॉल्ट है वो ठीक हुआ है कि नहीं। तो फ्रेंड्स देखिए कितने ईजी तरीके से मैंने इसको सॉल्व किया है और इसको आ, किसी टेक्नीशियन ने दो तीन बार देखा भी है, आपने देखा कि टीन इसका ऑलरेडी पहले से रिमूव है। तो ये छोटी छोटी चीज़ें हैं, उसकी वजह से हमारा जो काम बिगड़ सकता है, तो उनको देखना बहुत ज़रूरी है। तो V S N, V S P और वोल्टेज रेगुलेटर L D O one point eight, इसको V D D L C D one point eight भी कहीं पे बोल सकते हैं हम। ये जो तीनों सप्लाई है ग्राफिक बनने के लिए बहुत इंपॉर्टेंट सप्लाई है। ये सप्लाई अगर आपकी नहीं बनती है तो इसका मतलब डिस्प्ले में ग्राफिक ज़िंदगी में नहीं आएगा, चाहे आपकी जितनी भी ग्राफिक की जो वोल्टेज है या फिर बूस्ट वोल्टेज बन जाए, लेकिन इसमें से अगर एक भी सप्लाई अगर मिसिंग होती है तो आपकी जो रिक्वायरमेंट है, जो चेन है, वो ब्रेक हो जाएगी और आपका डिस्प्ले पे ग्राफिक और लाइट कुछ भी नहीं आएगा। तो आपको ये ध्यान रखना है और जल्दी से हम इसको जंपर कर देते हैं और फिर इसका हम चेक करेंगे कि हमारा जो फॉल्ट है वो ठीक हुआ है कि नहीं। चलिए वीडियो पे बने रहिए। जो अगर आपको थोड़ी सी भी अगर ये वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ कमेंट ज़रूर करिए। ठीक, आपके कमेंट से मुझे मोटिवेशन मिलता है ताकि और भी वीडियो मैं बना सकूँ अच्छे टॉपिक पर। आने वाले टाइम में मैं और भी जो ज़बरदस्त ज़बरदस्त वीडियो बनाने वाला हूँ ताकि आपके काम करने में आपको आसानी हो सके।
तो फ्रेंड्स अब हम दोबारा से डीसी पावर सप्लाई से ऑन करने की कोशिश करते हैं इसको और इसका चेक करेंगे हमारा कि हमारा सप्लाई नहीं सप्लाई नहीं, हमें हमारा डिस्प्ले जो है वो ऑन डिस्प्ले पे GRAPHIC आ रही कि नहीं आ रही है, कि मेन जो मकसद हमारा जो था वो पूरा हुआ है कि नहीं, जो ट्रेसिंग हमने की वो ट्रेसिंग हमारे कहीं हद तक ठीक है कि नहीं, या हमारा फिर डिस्प्ले भी ख़राब है इसमें कि नहीं, वो भी पता नहीं है, लेकिन हमारी जो रिक्वायरमेंट है वो ठीक होनी चाहिए। तो यहाँ पे हम देख सकते हैं ऑन करके देखिए फ्रेंड्स, ये वोल्टेज हमारी आ चुकी है माइनस फाइव की जो वोल्टेज है जो कि, और प्लस फाइव की जो वोल्टेज है वो हमारे डिस्प्ले कनेक्टर तक आ गई। इसका आने का मतलब ये है कि हमारा फॉल्ट कहीं ना कहीं ये ओके है। तो हम अब टाइम ना गवाते हुए फ़ोन को ऑन करके देख लेते हैं और हमारा ड्राइव GRAPHIC और डिस्प्ले को चेक कर लेंगे। चलिए फ्रेंड्स ऑन करते हैं फ़ोन को। देखिए नॉर्मल सा फॉल्ट है, लेकिन एक दो जगह मैं घूम के आया, लेकिन इसका मतलब कि उन लोग को थोड़ी सी भी नॉलेज इसके बारे में नहीं है, लेकिन ये नॉलेज मैं आपके साथ शेयर इसीलिए कर रहा हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स डिस्प्ले पे GRAPHIC और हमारी लाइट दोनों आ चुकी है, तो हमारा जो फॉल्ट है वो ठीक हो चुका है। तो फ्रेंड्स थोड़ा सा ऑन करके देख लेते हैं कि कम्प्लीटली ऑन होता है कि नहीं, बात बाकी हम बाद में देखेंगे कि मेन जो हमारा फॉल्ट है पहले हमें वो ठीक करना है, उसके बाद हम नेक्स्ट लेवल पे आएंगे। तो फ़ोन को थोड़ा सा ऑन करके देख लेते हैं। तो फ्रेंड्स वीडियो बने रहने के लिए थैंक यू. आप लोगों ने बहुत सारा प्यार दिया यूट्यूब पे, तो यूट्यूब की जितनी फै-, फैमिली है जितनी बड़ी मेरी, उन्होंने काफ़ी मुझे सपोर्ट किया है और उसी की वजह से मैं जो वीडियो आते हैं, जो नया जो कोई फॉल्ट आता है मेरे पास, तो मैं शेयर करने की कोशिश करता हूँ। तो फ्रेंड्स ये हो।